मिजोरम की 40 विधानसभा सीटों पर जो चुनाव हुए थे उसका रिजल्ट भी अब फाइनल हो गया है। 7 नवंबर को करीब 77.04 फीसदी वोटिंग हुई थी और मेन मुकाबला सत्ताधारी मिजो नेशनल फ्रंट MNF और जोराम पीपुल्स मूवमेंट यानी ZPM और कांग्रेस के बीच रही। सबसे आगे की अगर बात करें तो ZPM सबसे आगे, जबकि कांग्रेस सबसे पीछे इस पूरे चुनाव परिणाम में, मिजोरम के चुनाव परिणाम में दिखाई दिए। लेकिन सरकार बनाने के लिए 40 में से बहुमत का आंकड़ा 21 चाहिए था, जो चार साल पहले बनी नई पार्टी ZPM को मिली है। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि आखिर नई पार्टी जोराम पीपुल्स मूवमेंट ZPM के चीफ लालदुहोमा आखिर हैं कौन, जो सिर्फ चार सालों में मिजोरम में सरकार बनाने में कामयाब भी रहे। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ZPM के चीफ लालदुहोमा आखिर कौन है। MNF और कांग्रेस के अलावा जोरमीम में तीसरी बड़ी पार्टी जोराम पीपुल्स मूवमेंट और इसके नेता लालदुहोमा है। लालदुहोमा एक पूर्व आईएएस अधिकारी हैं जो पूर्व पीएम इंदिरा गांधी की सिक्योरिटी संभाल चुके हैं। अभी राहुल गांधी की जब संसद की सदस्यता गई थी तो लालदुहोमा एक बार फिर चर्चा में आ गए थे। वजह ये रही थी कि लालदुहोमा भारतीय राजनीति में पहले ऐसे शख्सियत हैं जिन पर दल बदल कानून के तहत एक्शन हुआ था और वह लोकसभा में संसद की सदस्यता गंवाने वाले पहले शख्स बन गए। दरअसल लालदुहोमा ने उन्नीस सौ चौरासी में मिजोरम से कांग्रेस के टिकट पर लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज की थी। बाद में उनका राज्य कांग्रेस के नेताओं से मतभेद हो गया और उन्हें अयोग्य घोषित कर दिया गया। वे उन्नीस सौ अट्ठासी में दल बदल विरोधी कानून के तहत अयोग्य घोषित होने वाले पहले लोकसभा सांसद बने। 2018 में लालदुहोमा ने आइजोल पश्चिमी एक और सेरछिप से निर्दलीय चुनाव भी जीता। एक समय लालदुहोमा तत्कालीन पीएम इंदिरा गांधी की सुरक्षा के चीफ भी थे। उन्होंने उसी दौरान नौकरी से इस्तीफा दिया था और कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इसके बाद उन्होंने उसी साल लोकसभा चुनाव भी लड़ा, जीता भी और कुछ समय बाद कांग्रेस छोड़ने का फैसला भी ले लिया। यही फैसला उन पर कार्रवाई की एक बड़ी वजह भी बनी थी। ZPM के इतिहास की अगर बात की जाए तो लालदुहोमा ने मिजोरम में एक क्षेत्रीय राजनीति दल जोराम नेशनलिस्ट पार्टी का गठन किया। वो इसी पार्टी के फाउंडर और अध्यक्ष भी हैं। साल 2018 के मिजोरम विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी गठबंधन जोरम पीपुल्स मूवमेंट में शामिल हो गई। इसके साथ उन्होंने 2018 में मिजोरम विधानसभा चुनाव लड़ा। गठबंधन पार्टी ने आधिकारिक रूप से उन्हें मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया था। हालांकि तब तक गठबंधन पार्टी आधिकारिक रूप से भारत के चुनाव आयोग से मान्यता प्राप्त नहीं कर सकी थी, इसलिए 2018 में लालदुहोमा ने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा था।
2019 में election commission में रजिस्टर्ड हुआ और जोरम पीपुल्स मूवमेंट को रजिस्टर्ड किया गया और वह आइजोल वेस्ट एक और सेरछिप सीट दोनों जगह से चुनाव जीत गए। उन्होंने सेरछिप विधानसभा का प्रतिनिधित्व किया था। हालांकि उनकी सरकार तो नहीं बनी, लेकिन विधानसभा में उन्हें विपक्षी नेता के रूप में जरूर चुना गया। उन्होंने चुनाव निर्दलीय लड़ा था, जबकि इसी कार्यकाल के बीच उनका गठबंधन राजनीतिक दल जोरम पीपुल्स मूवमेंट 2019 में चुनाव आयोग से रजिस्टर्ड हो गया। रजिस्टर्ड होने के बाद वे इस राजनीतिक दल के अध्यक्ष भी बन गए। अब रीजन ये भी है कि अब आपको ये भी जानना जरूरी है कि ZPM ने कैसे MNF को हरा दिया। MNF की हार की वजह भी समझ लेते हैं कि MNF के में जो जोरमथांगा अभी सत्ताधारी पार्टी थे और वो वहीं के सीएम है मिजोरम के, उनकी हार के पीछे के कारण जोरमथांगा सत्ताधारी पार्टी मिजो नेशनल फ्रंट के अध्यक्ष हैं और वह 1966 में MNF से जुड़े थे। काफी सालों तक पार्टी के अंडरग्राउंड वर्कर रहने के बाद उन्नीस सौ नवासी में हुए विधानसभा चुनाव में चंफाई सीट से विधायक चुने गए। 1990 में लाल डेंगा की कैंसर की वजह से मौत होने के बाद जोरमथांगा को पार्टी का अध्यक्ष बनाया गया। जोरमथांगा के नेतृत्व में MNF ने उन्नीस सौ अंठानवे में विधानसभा चुनाव जीता और वो पहली बार सीएम बने। 2003 में पार्टी ने फिर से सत्ता हासिल की, जोरमथांगा दोबारा सीएम बने। उनकी पार्टी को 2008 के चुनाव में करारी हार झेलनी पड़ी थी, मगर 2018 में फिर से सत्ता में वापसी की और तीसरी बार सीएम बने। लेकिन इस बार ZPM ने जबरदस्त जीत हासिल की है और जोरमथांगा की MNF पार्टी को शिकस्त दिया है और इस बार ऐतिहासिक जीत दर्ज कर ना किसी के सहारे की जरूरत है और ना ही किसी से सहारा लेना भी पसंद करेंगे, क्योंकि बहुमत के आंकड़े जो 40 में से 21 सीटों का है वो 21 सीट के आंकड़े भी उन्होंने पार कर लिया और अपनी सरकार बनाने के लिए अपनी दावेदारी भी ठोक रहे हैं। वहीं कांग्रेस की अगर बात की जाए तो राहुल गांधी ने मिजोरम में अथक मेहनत किया था, पदयात्रा किए, लोगों से मिले, लेकिन उनका असर भी न के बराबर देखने को मिला। मिजोरम में अगर किसी ने कांग्रेस पार्टी को मजबूत किया तो वो है पूर्व सीएम ललथन हवला, और जो उन्नीस सौ चौरासी से 1986 तक, उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अंठानवे और 2008 से 2018 तक मिजोरम के मुख्यमंत्री रहे। मगर 2018 में वह चुनाव हार गए, कांग्रेस सत्ता से बाहर हो गई। अब कांग्रेस की बागडोर लाल सावता के हाथों में रहा। लाल सावता ललनथहवला सरकार में वित्त मंत्री रह चुके हैं और वह अपनी साफ सुथरी छवि की वजह से लोगों के बीच में पॉपुलर भी हैं। लाल सावता के कंधों पर कांग्रेस को राज्य में दोबारा मजबूत बनाने का जिम्मा दिया गया, जो 2013 में आई 34 सीटों में से घटकर 2018 में चुनाव में पांचवीं सीटों पर ही सिमट गई थी। और इस बार 2023 के विधानसभा चुनाव के परिणाम भी ये बता रहे हैं कि कांग्रेस की जो सीटें हैं वो 2013 और बाकी पीछे के से भी कम आया है।
तो इस बार भी कांग्रेस तीसरे नंबर की पार्टी मिजोरम में बनी है। कुल मिलाकर अगर देखें तो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए, जिसमें तीन राज्यों में bjp की जबरदस्त जीत हुई, तो एक में कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई, वो भी प्रचंड बहुमत से। तो वहीं एक राज्य मिजोरम में ZPM की सरकार बनी है और वो भी जबरदस्त बहुमत के साथ। आप देखते रहिए News Tak.